हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और कहीं ना कहीं आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी में व्यस्त होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए Tokyo Olympic 2021 से करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं गाइज, आपके साथ वो डिस्कस करने जा रहा हूं। अगले चार साल तक आपका जितने भी एग्ज़ाम होंगे, कहीं ना कहीं आपके एग्ज़ाम में गाइज Tokyo Olympic 2021 से क्वेश्चन जो है वो जरूर देखने को मिलेंगे, चाहे आपका कोई सा भी एग्ज़ाम हो। तो संपूर्ण ओलंपिक 2021 गाइज मैं आपके लिए एक ही वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। अगर आपने ये कर लिए तो एग्ज़ाम में आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटने वाला olympic gk से। तो दोस्तों, टॉप 50 प्लस जीके के क्वेश्चन रहेंगे आप सभी के लिए। और आपको बता दें कि हमारी डेली रात को साढ़े आठ बजे क्लास होती है एंड आप इस क्लास को लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपके मोबाइल फ़ोन पर भी हमारी डेली क्लासों का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक खेल 2020 का आयोजन कहाँ हुआ? दोस्तों आपको बता दें कि ये जो ओलंपिक थे जो कि 2021 में हुए, ये 2020 वाले ओलंपिक थे, क्योंकि दोस्तों 2020 में कोरोना की वजह से इन ओलंपिक खेलों को जो वो आगे बढ़ाया गया था, जो कि 2021 में करवाए गए हैं। तो आपको बताना है दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक खेल 2020 का आयोजन कहाँ हुआ? ऑप्शन आपके सामने है, बीजिंग चीन में, बी पेरिस फ्रांस में, सी टोक्यो जापान में एंड डी ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में। तो दोस्तों कहाँ पे हुए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक खेल 2020? तो ये हुए टोक्यो जापान में। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पर कि ओलंपिक खेल का आयोजन प्रत्येक कितने वर्ष के अंतराल पर होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। दो, तीन, चार या फिर पाँच, आपको बताना है कि कितने वर्ष के अंतराल पर होता है ओलंपिक खेल का आयोजन। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो ओलंपिक खेल का आयोजन होता है वे प्रत्येक चार वर्षों के अंतराल के बाद होता है। ऑप्शन हमारा सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अभी आपके जो ओलंपिक खेल है ये 2021 में हुए, लेकिन थे 2020 के। दोस्तों 2020 के ओलंपिक थे। अब आपको बता दें अगला जो आपका ओलंपिक होगा जो कि चार साल बाद होगा, यानी कि 20 और चार चौबीस, जो नेक्स्ट ओलंपिक होगा वे 2024 में होगा। कब होगा दोस्तों नेक्स्ट ओलंपिक? तो नेक्स्ट ओलंपिक खेल का आयोजन होगा 2024 में। और आपको बता दें कि जो नेक्स्ट जो ओलंपिक खेल का आयोजन होने जा रहा है वे होगा पेरिस फ्रांस में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। ओलंपिक खेल शुरू करने का श्रेय किन को जाता है? ऑप्शन ए है कपिल देव, ऑप्शन बी है Pierre de Coubertin, option C है Greg Barclay and option D है अनिरुद्ध पटेल। आपको बताना है कि ओलंपिक खेल को शुरू करने का श्रेय किन को जाता है। तो दोस्तों ये जाता है Pierre de Coubertin, option B हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि जो पियरे डी कोबर्टिन है ये कहाँ के रहने वाले थे? तो ये फ्रांस के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tokyo Olympic 2021 में उद्घाटन समारोह की थीम क्या थी? दोस्तों क्या थी थीम 2021 Tokyo Olympic में उद्घाटन समारोह की? तो आपको बता दें कि Tokyo olympics 2021 में उद्घाटन समारोह की जो थीम थी दोस्तों वे थी यूनाइटेड बाय इमोशंस। ऑप्शन हमारा ए राइट आंसर हो जाएगा। और आपको बता दें कि Tokyo Olympic 2021 में समापन समारोह की थीम क्या थी? उद्घाटन समारोह था उसकी थीम भी अलग थी और जो समापन समारोह था दोस्तों उसकी थीम भी अलग थी। तो चलिए आपको बताते हैं कि समापन समारोह की थीम क्या थी। तो दोस्तों समापन समारोह की थीम थी वर्ल्ड्स वी शेयर। आपको याद रखना है। तो गाइस आप पेन और कॉपी लेके बैठिएगा क्योंकि सभी के सभी क्वेश्चन जो वो मोस्ट इंपोर्टेंट एंड सिलेक्टेड हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि Tokyo Olympic 2020 में किस देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर ये वाला क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिल सकता है आगे आने वाले एग्जाम में। Tokyo Olympic 2020 में किस देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं? ऑप्शन आपके सामने है चाइना, बी है भारत, सी है अमेरिका और डी है जापान। दोस्तों आपको बता दें इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होने जा रहा है ये होगा option number C America. Tokyo Olympic 2020 में गाइस अमेरिका ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं। चलिए आपको बताते हैं कि फर्स्ट नंबर पर दोस्तों अमेरिका है जिसने कि टोटल 113 पदक जीते हैं और आपको बता दें कि 39 gold, 41 silver and 33 bronze medal जीते हैं अमेरिका ने और नंबर वन पर रहा है Tokyo Olympic 2021 में। दूसरे नंबर पर रहा है चाइना जिसने कि 38 गोल्ड मेडल जीते हैं, 32 सिल्वर मेडल जीते हैं एंड 18 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं और टोटल 88 मेडल जीते हैं और सेकंड नंबर पर रहा है चाइना। चलिए दोस्तों अब देखते हैं थर्ड नंबर। तो थर्ड नंबर पर रहा है जापान। तो जापान ने 27 गोल्ड मेडल, 14 silver medal and 17 bronze medal जीते हैं। टोटल 58 मेडल जब वो जापान देश ने जीते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने भारत की। अपने भारत का कौन सा स्थान था दोस्तों? अपने भारत यानी कि इंडिया का जो स्थान है तो भारत का अड़तालीसवां स्थान है दोस्तों, नंबर के हिसाब से 48वां स्थान है भारत का। और भारत ने एक जीता है गोल्ड मेडल, दो जीते हैं सिल्वर मेडल और चार जीते हैं ब्रॉन्ज मेडल। दोस्तों टोटल कितना जीते हैं भारत ने? तो टोटल जीते हैं सात मेडल। तो बहुत ही अच्छा प्रदर्शन रहा इस बार भारत का दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो उससे पहले कि दोस्तों आप चैनल पर नए हो, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इन क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ते हुए चलिएगा। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि Tokyo Olympic 2021 उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? कौन थे दोस्तों? ऑप्शन ए है एमसी मैरी कॉम, बी है मनप्रीत सिंह, सी है ए और बी दोनों एंड डी है कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, टोक्यो जापान ओलंपिक 2021 उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे दोस्तों एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह दोनों थे। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो जापान ओलंपिक 2021 समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे। दोस्तों उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे दो, कौन कौन थे? तो वे थे एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। तथा टोक्यो जापान ओलंपिक 2021 समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे बजरंग पुनिया। क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, उद्घाटन समारोह और समापन समारोह को, ठीक है। तो आपको पता चल गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? ऑप्शन आपके सामने है मीराबाई चानू, पीवी सिंधु, वंदना कटारिया या फिर अदिति अशोक। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वे हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पीवी सिंधु। ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली भारतीय महिला पीवी सिंधु बन गई है। दोस्तों आपको बता दें कि जो पीवी सिंधु ने 2020 Tokyo olympic में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। और गाइज आपको एग्जाम में डायरेक्ट इस तरह से भी क्वेश्चन देखने को मिलता है कि पीवी सिंधु का संबंध किस खेल से है, तो आपको बता दें पीवी सिंधु का जो संबंध है वे बैडमिंटन खेल से है। और पीवी सिंधु ने 2016 में सिल्वर मेडल भी जीता था, तो दो बार मेडल जीत चुकी है ये, एक बार सिल्वर एंड एक बार ब्रॉन्ज। तो भारत की दो बार मेडल जीतने वाली ओलंपिक में ये पहली महिला बन चुकी है, भारतीय महिला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि ओलंपिक लोगो में कुल कितने छल्ले होते हैं? जो ओलंपिक का लोगो होता है दोस्तों उसमें कितने छल्ले होते हैं, कितने गोले होते हैं? तो आप सभी को पता होगा दोस्तों उसमें पांच गोले होते हैं। तो ऑप्शन हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tokyo Olympic 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? आपको दोस्तों पता होगा किस स्थान पर रहा, भारत का क्या स्थान रहा Tokyo Olympic 2021 में। तो भारत का स्थान रहा है 48, ऑप्शन सी राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक 2021 में कुल कितने स्वर्ण पदक जीते? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये वाला क्वेश्चन भी आपके आने वाले मंथ में किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। भारत ने ओलंपिक 2021 में कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? दोस्तों ये जीते हैं एक, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। एक ही स्वर्ण पदक जीता है किसने? तो नीरज चोपड़ा ने जैवलिन थ्रो में। जो कांस्य पदक जीते हैं भारत ने वो जीते हैं चार और रजत पदक जीते हैं दो। तो चार कांस्य पदक, दो रजत पदक और एक स्वर्ण पदक, टोटल सात पदक भारत ने जीते हैं और अड़तालीसवां स्थान भारत ने पाया है Tokyo Olympic 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो जापान ओलंपिक का आयोजन कब से कब तक हुआ है? तो कब से कब तक हुआ है दोस्तों? ऑप्शन आपके सामने है, तेईस जुलाई से आठ अगस्त, ऑप्शन बी है पच्चीस अगस्त से बारह सितंबर, ऑप्शन सी है दस सितंबर से पंद्रह अक्टूबर एंड ऑप्शन डी है बारह जनवरी से एक फरवरी। तो टोक्यो जापान ओलंपिक का आयोजन जो है वो तेईस जुलाई से आठ अगस्त तक हुआ है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि Tokyo Olympic में भारत की तरफ से कितने खिलाड़ी शामिल हुए हैं? कितने खिलाड़ी शामिल हुए थे दोस्तों? तो 140, 150, 119 या फिर 125। तो Tokyo Olympic में भारत की तरफ से दोस्तों 119 खिलाड़ी शामिल हुए थे। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी जो वो राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर, एकमात्र भारतीय जिन्होंने Tokyo Olympic में स्वर्ण पदक जीता है। ऑप्शन ए है मीराबाई चानू, बी है पीवी सिंधु, सी है नीरज चोपड़ा और डी है बजरंग पुनिया। तो किसने जीता है दोस्तों एकमात्र स्वर्ण पदक? तो ये जीता है ऑप्शन नंबर हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा, नीरज चोपड़ा ने। तो दोस्तों नीरज चोपड़ा ने एकमात्र स्वर्ण पदक जीता है किस खेल में? दोस्तों ये जीता है जैवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में। उन्होंने 87.58 मीटर भाला फेंक कर जब वो गोल्ड मेडल जीता है इंडिया के लिए Tokyo Olympic 2021 में। और दोस्तों इससे पहले पहला जो स्वर्ण पदक जीता था वे अभिनव बिंद्रा जी ने जीता था 2008 में, और ये दूसरे व्यक्ति हैं जिन्होंने कि गोल्ड मेडल जीता है गाइस 2021 में जो नीरज चोपड़ा है ये दूसरे हैं और पहले थे अभिनव बिंद्रा जिन्होंने 2008 में स्वर्ण पदक जीता था। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, ओलंपिक खेल की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन ए 15 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे, ऑप्शन बी 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे, ऑप्शन बी 12 अप्रैल 1905 और ऑप्शन डी है 18 जुलाई 1990। आपको बताना है कि ओलंपिक खेल की शुरुआत किस वर्ष हुई थी। तो दोस्तों आपको बता दें तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा बे होगा 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे में ओलंपिक खेल की शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि पहला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित हुआ? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है पेरिस फ्रांस में, बी है एथेंस ग्रीस में, सी है नई दिल्ली भारत में एंड ऑप्शन डी है न्यूयॉर्क अमेरिका में। तो पहला जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल हुआ था दोस्तों वो कहाँ पे हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा एथेंस ग्रीस में हुआ था दोस्तों। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, पहला शीतकालीन ओलंपिक खेल, पहला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल हुआ था कहाँ पे? ग्रीस में, एथेंस ग्रीस में। और जो पहला शीतकालीन ओलंपिक खेल हुआ था दोस्तों ये कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था चमेनिक्स फ्रांस में होता। और कब हुआ था ये? तो ये हुआ था 1920, 1946, 1928 या फिर 1924। दोस्तों कब हुआ था? तो ये हुआ था 1924 में। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, Tokyo olympic 2021 का शुभंकर कौन था? यानी दोस्तों Tokyo olympic 2021 का मैस्कॉट्स कौन था? ऑप्शन ए है रेड जगुआर, बी है मिराई तोबा, सी है स्मोकी, डी है वालड़ी। तो कौन था शुभंकर, कौन था दोस्तों Tokyo olympic 2021 का? तो ये था Mirai Toba. Option B right answer. Next question है आपकी स्क्रीन पर, Tokyo olympic 2020 का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, और ये वाला क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा। Tokyo olympic 2020 का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है बत्तीसवां, ऑप्शन बी राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Tokyo olympic में भारत ने हॉकी में कितने साल बाद पदक जीता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Tokyo olympic में भारत ने हॉकी में कितने साल के बाद पदक जीता है? तो दोस्तों आपको बता दें भारत ने इकतालीस साल के बाद हॉकी में पदक जीता है और कांस्य पदक जीता है। दोस्तों इकतालीस साल बाद जीता है, कांस्य पदक जीता है और इससे पहले 1980 में गोल्ड मेडल जीता था भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक में, और अभी जीता है 2021 में, यानी पूरे पूरे इकतालीस साल के बाद कांस्य पदक जीता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष भारत ने ओलंपिक खेलों में हॉकी का पहला गोल्ड मेडल जीता था?
1928, 1936, 1940 या फिर 1956 में। तो दोस्तों ये जीता था 1928 में, ऑप्शन ए राइट आंसर। 1928 में भारत ने ओलंपिक खेलों में हॉकी का पहला जो है वो गोल्ड मेडल जीता था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत के पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन है? सुरेंद्र कुमार, हरमनप्रीत सिंह, श्रीजेंद्र या फिर मनप्रीत सिंह। तो दोस्तों भारत के पुरुष हॉकी टीम के जो कप्तान है वे हैं Manpreet Singh, option D right answer. और आपको बता दें कि जो हॉकी टीम के कोच है वे है ग्राहम रीड। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत के महिला हॉकी टीम के कप्तान। दोस्तों पुरुष हॉकी टीम के कप्तान हो जाएंगे हमारे मनप्रीत सिंह और महिला हॉकी टीम के कप्तान हो जाएंगे हमारे कौन होंगे दोस्तों? वंदना कटारिया, गुरजीत कौर, रानी रामपाल या फिर सलीम टेटे। तो ये हो जाएंगे हमारा राइट आंसर। रानी रामपाल जो है वो भारतीय महिला हॉकी टीम के कप्तान थी। दोस्तों आपको बता दें कि महिला हॉकी टीम ने भी इस बार काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन रहा है इनका। इस बार महिला हॉकी टीम जो है वो कांस्य पदक से जीतते जीतते रह गई है। और आपको बता दें कि इंडियन वुमेन हॉकी टीम जो वो फोर्थ रैंक पर रही है इस बार टोक्यो ओलंपिक में। बहुत ही अच्छा प्रदर्शन रहा इस बार महिला हॉकी टीम का। दोस्तों बस एक पॉइंट, अगर एक पॉइंट आ जाता तो महिला हॉकी टीम भी कांस्य पदक जीत आती। तो चलो नेक्स्ट टाइम, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। भारत की ओर से टोक्यो ओलंपिक 2020 में सबसे पहला मेडल किसने जीता? पीवी सिंधु, लावलीना बोरगोहेन, मीराबाई चानू या फिर साक्षी मलिक। तो ये जीता था मीराबाई चानू ने, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर बन जाएगा। दोस्तों मीराबाई चानू जो थे ये एक भारतीय वेट लिफ्टर हैं और इन्होंने उनचास किलोग्राम वेट कैटेगरी में सिल्वर मेडल जीता है। मणिपुर के रहने वाले हैं दोस्तों। अगर बात करें कहाँ के रहने वाले तो ये मणिपुर के रहने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेल 2024 का आयोजन कहाँ होगा? दोस्तों कहाँ पे होगा 2024 का आयोजन? आपको पता है कि ये जो थे ये 2020 वाले थे और उसके बाद चार वर्ष के बाद अब जो नेक्स्ट ओलंपिक होंगे वे 2024 में होंगे और कहाँ पे होंगे दोस्तों? ये होंगे पेरिस में, ऑप्शन बी है राइट आंसर। फ्रांस की राजधानी है पेरिस। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि चर्चा में रही अदिति अशोक किस खेल से संबंधित है? गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन रहा है अदिति अशोक का भी टोक्यो ओलंपिक में। तो किस से संबंधित है अदिति अशोक? ऑप्शन ए है कुश्ती से, बी है बॉक्सिंग से, सी है गोल्फ से और डी है हॉकी से। तो दोस्तों जो अदिति अशोक का संबंध है ये गोल्फ से है, ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इनका भी फोर्थ रैंक रहा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रदर्शन रहा इनका, टॉप फाइव में रही दोस्तों अदिति अशोक, तो बहुत ही अच्छा प्रदर्शन रहा अदिति अशोक का भी, तो बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेल में पहली बार महिलाओं को कब शामिल किया गया? ऑप्शन ए है अठारह सौ छियानवे, बी है उन्नीस सौ, सी है उन्नीस सौ बीस एंड डी है उन्नीस सौ अट्ठाईस। तो दोस्तों पहली बार महिलाओं को ओलंपिक में शामिल किया गया था 1900 में। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। उस वक्त कहाँ पे हुए थे दोस्तों आयोजन? तो उस वक्त हुआ था पेरिस में, जो कि फ्रांस में है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस वर्ष ओलंपिक खेल में अपनी टीम भेजी थी? तो किस वर्ष भेजी थी दोस्तों भारत ने अपनी टीम ओलंपिक में? तो ये भेजी थी 1920 में। ऑप्शन हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। 1920 में अपनी टीम भेजी थी और इसका आयोजन हुआ था एंटवर्प बेल्जियम में। उस समय सातवां संस्करण था ओलंपिक का। और दोस्तों आज के टाइम में 2020 में देखा जाए तो आज वो जो वो ये बत्तीसवां संस्करण जा पहुंचा है। अगला क्वेश्चन है, भारत ने पहली बार शीतकालीन ओलंपिक में हिस्सा कब लिया? गाइस कब लिया था? तो ये लिया था 1964 में। ऑप्शन बी राइट आंसर, जिसका आयोजन हुआ था दोस्तों इंसब्रुक ऑस्ट्रिया में। कहाँ पे होता? तो ऑस्ट्रिया में होता, इंसब्रुक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक खेल को कौन सी संस्था रेगुलेट करती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और इससे चार क्वेश्चन बनेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओलंपिक खेल को कौन सी संस्था रेगुलेट करती है? दोस्तों ओलंपिक खेल को आईओसी संस्था जो वो रेगुलेट करती है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। बात करें एटीपी की, तो दोस्तों एटीपी जो वो टेनिस, टेनिस को रेगुलेट करती है, ठीक है। ऑप्शन हमारा ए है एटीपी, तो एटीपी जो रेगुलेट करती है दोस्तों ये टेनिस को करती है, ठीक है। उसके बाद आईसीसी, तो आईसीसी आपको पता होगा ये है क्रिकेट के लिए, C R I C K E T. तो आईसीसी जो है वो क्रिकेट को रेगुलेट करती है। और दोस्तों फीफा ये है फुटबॉल को रेगुलेट करती है। किसको दोस्तों? ये करती है फुटबॉल को रेगुलेट। तो ओलंपिक खेल, तो ओलंपिक खेल को आईओसी, तो आपको पता होगा दोस्तों ओलंपिक खेल को आईओसी जो वो रेगुलेट करती है, तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। टोक्यो जापान में, बीजिंग चीन में, पेरिस फ्रांस में या फिर ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय हो जाएगा हमारा ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, जरूर याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? दोस्तों कौन है वर्तमान अध्यक्ष? Thomas Bach, Antonio Guterres, Tedros Adhanom या फिर क्रिस केरमोड। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के जो वर्तमान अध्यक्ष हो जाएंगे दोस्तों ये हो जाएंगे Thomas Bach. Option A right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की आधिकारिक भाषा कौन सी है? अंग्रेजी, फ्रेंच, ए और बी दोनों या फिर कोई नहीं। तो दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की आधिकारिक भाषा है वे अंग्रेजी भी है और फ्रेंच भी है। ऑप्शन हमारा सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी आईओसी के सदस्य देश कितने हैं? कितने हैं दोस्तों? एक सौ छियानवे, एक सौ पाँच, एक सौ पैंतालीस या फिर एक सौ उनवासी।
तो ये हो जाएंगे 105। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के जो सदस्य हैं वे 105 सदस्य हैं। उसके बाद गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, रवि कुमार दहिया का संबंध किस खेल से है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रवि कुमार दहिया का संबंध किस खेल से है? बॉक्सिंग, कुश्ती, वेटलिफ्टिंग या फिर बैडमिंटन। दोस्तों जो रवि कुमार दहिया का संबंध है ये है कुश्ती से। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों रवि कुमार दहिया का संबंध कुश्ती में है, इन्होंने कुश्ती में रजत पदक जीता है। दोस्तों 57 किलो भार वर्ग में इन्होंने कुश्ती में रजत पदक जीता है। और बजरंग पुनिया की बात करें दोस्तों तो बजरंग पुनिया भी कुश्ती से संबंधित है। आपको एग्जाम में आए कि बजरंग पुनिया किस खेल से संबंधित है, दोस्तों आपका आंसर रहेगा कुश्ती से। और बजरंग पुनिया ने भी कुश्ती में कांस्य पदक जीता है 65 किलोग्राम भार वर्ग में। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी के सभी जो जरूर नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, Tokyo olympic 2020 में पुरुषों की 100 मीटर रेस में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो दोस्तों ये जीता है मार्शल जैकोब्स ने और ये इटली के रहने वाले हैं। इन्होंने 9.80 सेकंड में अपनी 100 मीटर की रेस को पूरा किया और गोल्ड मेडल जीता है। उसके बाद गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस महाद्वीप में अब तक एक भी ओलंपिक खेल का आयोजन नहीं हुआ है? एशिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या फिर अफ्रीका। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप में अब तक एक भी ओलंपिक खेल का आयोजन नहीं हुआ है। दोस्तों ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस। तो यहाँ पे देखने को तो दोस्तों हमने 36 किए, लेकिन यहाँ पे बीच बीच में हमने जितने भी क्वेश्चन आपको करवाए एक्स्ट्रा, तो टॉप 50 प्लस क्वेश्चन जो आपको हमने करवा दी हैं आज की इस वीडियो में। दोस्तों सभी के सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, सभी को मिला के जो आपके क्वेश्चन बन रहे हैं वे 50 प्लस बन रहे हैं। तो सभी के सभी क्वेश्चन जो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड सिलेक्टेड है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और दोस्तों पूरी पूरी उम्मीद है आपके आगे आने वाले जितने भी एग्जाम होंगे ज़रूर इनसे क्वेश्चन जो वो पूछे जाएंगे। दोस्तों ये थी हमारी एक छोटी सी क्लास। तो अगर आपको इस क्लास का पीडीएफ चाहिए दोस्तों बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आपको इस क्लास का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। हमारे टेलीग्राम ग्रुप का नेम रहेगा कंप्लीट स्टडी 01 एंड आपको वहां जाके इसे ज्वाइन करना है। उसके बाद आपको मॉर्निंग में गाइस 8 बजे से पहले पहले हमारे इस क्लास का जो आपको पीडीएफ है वे मिल जाएगा। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। तथा चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट की हैं और अभी तक भी अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, ताकि आपके मोबाइल फ़ोन पर भी हमारी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी वीडियो को नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पर सबसे पहले पहुंच सके। चल दोस्तों फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट 8:30 बजे वाली डेली क्लास के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।